Hello everyone, welcome to science explored. हम पिछले कुछ दिनों से cell organelles के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। ये है सेल का इंटरनल स्ट्रक्चर और इस सेल के अंदर बहुत से cell organelles होते हैं और हर एक cell organelles का स्ट्रक्चर और फंक्शन भी अलग-अलग होता है। तो इन सेल, सारे cell organelles में से माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और प्लांट सेल के अंदर जो क्लोरोप्लास्ट होता है, इन तीनों cell organelles को हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। आज हम सेल की मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेली डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है nucleus. तो आज का टॉपिक समझने के लिए आपको ये वीडियो एंड तक देखना पड़ेगा और टॉपिक समझने के बाद वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि nucleus की डेफिनेशन क्या है। A nucleus is defined as a double membrane eukaryotic cell organelle that contains the genetic material. मतलब nucleus ये डबल मेम्ब्रेन cell ऑर्गेनेली है जो कि सिर्फ यूकैरियोटिक सेल के अंदर ही होती है और इस nucleus के अंदर जेनेटिक मटेरियल होता है। अब ये यूकैरियोटिक सेल के अंदर दिखाई देने वाला एक cell ऑर्गेनेली है, ठीक है, बट आरबीसी भी एक यूकैरियोटिक सेल ही है, बट इस आरबीसी के अंदर nucleus नहीं होता है। तो ये जो पॉइंट है ये आपको याद रखना है कि जो आरबीसी है, जो मैच्योर्ड आरबीसी होते हैं, इनके अंदर nucleus नहीं होता है। अभी हमें पता है कि ये जो nucleus है, ये nucleus सिर्फ किस में होता है, ये होता है यूकैरियोटिक सेल के अंदर। तो जो प्रोकैरियोटिक सेल होते हैं जो कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, फॉर एग्जांपल बैक्टीरिया, तो इनके अंदर कोई nucleus नहीं होता है, बट इनका जो जेनेटिक मटेरियल होता है ये जिस जगह पे होता है उसे कहा जाता है न्यूक्लियोइड। बट प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर nucleus नहीं रहेगा, बट यूकैरियोटिक सेल के अंदर nucleus दिखाई देगा। Now anatomically nucleus is made up of, मतलब nucleus ये चार चीज़ों से बना है। एक है न्यूक्लियर एनवलप जो कि इसका आउटर कवरिंग है और इस न्यूक्लियर, अ, एनवलप में न्यूक्लियर पोर्स होते हैं। उसके बाद इसके अंदर जो लिक्विड मटेरियल है उसे कहा जाता है न्यूक्लियोप्लाज्म और इस न्यूक्लियोप्लाज्म में होता है क्रोमोसोम एंड न्यूक्लियोलस। अब ये जो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे लिखी है तो इन सारी चीज़ों को अभी हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले देखेंगे न्यूक्लियर एनवलप मतलब क्या है। So the nucleus is bounded by double membrane called the nuclear envelope. तो जो डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर हमने देखा है कि हमने कहा था कि nucleus ये डबल मेम्ब्रेन cell ऑर्गेनेली है, तो इसका जो डबल मेम्ब्रेन है उसी को ही हम कह सकते हैं न्यूक्लियर एनवलप।
This membrane separates the content of the nucleus from the cytoplasm. मतलब ये जो मेम्ब्रेन है ये क्या करती है, जो सेल के अंदर साइटोप्लाज्म होता है, मान लो ये कोई सेल है और इसके अंदर साइटोप्लाज्म है, इसका जो लिक्विड है उसे कहा जाता है साइटोप्लाज्म, और सेल के अंदर जो nucleus है उसके अंदर जो लिक्विड मटेरियल होगा उसे कहा जाता है न्यूक्लियोप्लाज्म, न्यूक्लियोप्लाज्म। ओके, अब ये जो सेल मेम्ब्रेन है, मतलब ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो होती है, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या करती है, साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियोप्लाज्म को मिक्स नहीं करने देती है। तो इनको सेपरेट रखने का काम कौन करता है, ये न्यूक्लियर एनवेलप करेगी। The nuclear envelope consists of phospholipids that forms a lipid bilayer much like, like that of cell membrane. मतलब ये जो न्यूक्लियर एनवेलप है ये किससे बनी है, ये बनी है फॉस्फोलिपिड से। जैसे कि मान लो ये एक सेल है और इस सेल का ये सेल मेम्ब्रेन है, ठीक है, ये आउटर जो है ये सेल मेम्ब्रेन है और इस सेल के अंदर होता है nucleus. तो ये जो सेल मेम्ब्रेन है, ये सेल मेम्ब्रेन किससे बनी है, ये बनी है फॉस्फोलिपिड से। वैसे ही सेल का nucleus भी बना है फॉस्फोलिपिड से और फॉस्फोलिपिड की ये बाई लेयर है। अब ये समझने के लिए इस डायग्राम को देखिए। तो मान लो ये हमारा nucleus है और nucleus कैसे बना है, दो लेयर से बना है, ये है आउटर मेम्ब्रेन और इसके अंदर वाली ये है इनर मेम्ब्रेन, और इन दोनों मेम्ब्रेन के अंदर जो स्पेस यहाँ पे दिखाई दे रही है उसे कहा जाता है पेरी न्यूक्लियर स्पेस। ओके, तो ये है पेरी न्यूक्लियर स्पेस। तो आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के अंदर क्या है, पेरी न्यूक्लियर स्पेस। अब जो एनवेलप है ये एनवेलप फॉस्फोलिपिड से बनी है। अब फॉस्फोलिपिड मतलब क्या है ये समझ लो। मान लो ये हेड पोर्शन टेल पोर्शन, जो सर्कल है वो हेड पोर्शन है और जो पैरों जैसे दो स्ट्रक्चर है वो टेल पोर्शन है। तो ये दो लेयर से है, सो इस वजह से इसे फॉस्फोलिपिड की बाई लेयर कही जाती है। तो इसे फॉस्फोलिपिड ही क्यों कहा जाता है, क्योंकि हेड पोर्शन जो है वो फॉस्फेट से बना है और जो टेल पोर्शन होता है ये लिपिड से बना है, ठीक है, और ये दो लेयर में है, इस वजह से ये बाई लेयर कहलाती है। सो, जो आउटर मेम्ब्रेन है वो भी फॉस्फोलिपिड बाई लेयर से बनी है और जो इनर मेम्ब्रेन है वो भी फॉस्फोलिपिड बाई लेयर से ही बनी है, जैसे कि इस डायग्राम में आप देख सकते हो, ठीक है। सो ये वाली आउटर मेम्ब्रेन फॉस्फोलिपिड बाई लेयर से बनी है जो कि ऐसे दिखेगी, और इसकी इनर वाली मेम्ब्रेन भी किससे बनी है, फॉस्फोलिपिड बाई लेयर की है जो ऐसे दिखेगी, ठीक है। अब इनका और थोड़ा डिटेल में हम समझ लेते हैं। अब ये है हेड पोर्शन और ये है tail portion. Head portion phospholipids, phosphate से बना है, टेल पोर्शन लिपिड से बना है, ठीक है। और ये ऐसी डबल लेयर है, दोनों तरफ से है। तो अब nucleus के अंदर क्या है, न्यूक्लियोप्लाज्म है और सेल के अंदर है साइटोप्लाज्म।
ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। इसके अंदर है न्यूक्लियोप्लाज्म और सेल में साइटोप्लाज्म रहेगा। अब इन दोनों में ही कुछ लिक्विड होता है, पानी जैसा पार्ट होता है, वाटर होता है। तो ये जो हेड पोर्शन है इस न्यूक्लियो, इस फॉस्फोलिपिड का हेड पोर्शन जो होता है, इसका नेचर क्या होता है, ये होता है हाइड्रोफिलिक, मतलब ये पानी में रह सकता है, ये पानी से प्यार करता है। और जो टेल पोर्शन होता है वो होता है हाइड्रोफोबिक, इसे फोबिया है, पानी से नफरत करता है। सो हेड पोर्शन हाइड्रोफिलिक है। अब हाइड्रोफिलिक पोर्शन जो है वो पानी से प्यार करता है, इस वजह से ये न्यूक्लियोप्लाज्म के कांटेक्ट में है। और बाहर अगर हम देखेंगे तो ये किसके कांटेक्ट में रहेगा, वो रहेगा साइटोप्लाज्म के कांटेक्ट में। सो हेड पोर्शन ऐसे बाहर के डायरेक्शन में रहेगा और टेल पोर्शन अंदर, और फिर से यहाँ पे अंदर भी हेड और टेल पोर्शन है। तो हेड पोर्शन जहाँ जहाँ रहेगा वो पानी के कांटेक्ट में रहेगा और टेल पोर्शन पानी से नफरत करता है, इस वजह से टेल पोर्शन ये पानी के कांटेक्ट में कभी भी नहीं आएगा। मतलब ये ऐसे दोनों एक दूसरे के साथ रहेंगे और बीच में यहाँ पे पानी नहीं रहेगा, बट यहाँ बाहर के साइड में और अंदर की साइड में पानी रहेगा। सो जो हेड पोर्शन है वो हाइड्रोफिलिक नेचर का है और जो लिपिड है वो हाइड्रोफोबिक नेचर का है। तो ये और डिटेल में समझने के लिए हम जब सेल मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर करेंगे तब हम और डिटेल में इसको समझ लेंगे। बट अभी आप यहाँ पे इतना ही याद रखो कि जो न्यूक्लियर एनवलप है वो फॉस्फोलिपिड बाई लेयर से बना है, उसके आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन दोनों ही मेम्ब्रेन ये फॉस्फोलिपिड से बना है। ये डायग्राम का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा क्योंकि ये डायग्राम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको ये टॉपिक समझने में इस डायग्राम से आसानी होगी। नेक्स्ट पॉइंट है इसका, this lipid layer has nuclear pore. अब ये जो न्यूक्लियर एनवलप है इसके ऊपर पोर्स होते हैं, okay, that allow the substances to enter and exit the nucleus. तो nucleus के अंदर का सब्सटेंस बाहर निकालने के लिए और बाहर साइटोप्लाज्म में जो भी मटेरियल है वो अंदर लाने के लिए इस न्यूक्लियर एनवलप के ऊपर होते हैं nuclear pore. The nuclear envelope helps to maintain the shape of the nucleus. और इसी न्यूक्लियर एनवलप के हेल्प से nucleus का जो स्फेरिकल शेप है वो मेंटेन रखने में हेल्प होता है। नेक्स्ट पॉइंट है nuclear envelope connected to the endoplasmic reticulum. मतलब ये मान लो एक न्यूक्लियर एनवलप है, ये किससे कनेक्टेड है, इसी से ही बाहर ऐसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम निकला है। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का स्ट्रक्चर, टाइप और फंक्शन हमने लास्ट वीडियो में ही डिस्कस कर लिया है। अगर आपको ई आर देखना है तो आप वो वाला वीडियो देख सकते हो। सो जो न्यूक्लियर एनवलप है वहाँ से एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम निकला है। अब यही इसी डायग्राम में देखो आप यहाँ पे न्यूक्लियर पोर्स देख सकते हो, ये वाले छोटे छोटे पोर्स है। अब इसका फंक्शन क्या है, nucleus के अंदर जो भी मटेरियल है वो बाहर ले जाने के लिए और साइटोप्लाज्म में जो मटेरियल है वो अंदर लाने के लिए ये न्यूक्लियर पोर हेल्प करता है।
इसके बाद nucleus के अंदर होता है न्यूक्लियोप्लाज्म, जो nucleus का लिक्विड पार्ट है। So nucleoplasm is the gelatinous substance within the nuclear envelope. It is also called karyoplasm. Nucleoplasm का दूसरा नाम क्या है? कैरियोप्लाज्म। अब karyoplasm this semi aqueous material, जो लिक्विड पार्ट है, सेमी एक्वियस मटेरियल जो है वो किससे, किसके जैसा होता है? वो साइटोप्लाज्म के जैसा होता है जो कि सेल के अंदर रहेगा। यहाँ पे साइटोप्लाज्म रहेगा और यहाँ पे न्यूक्लियोप्लाज्म रहेगा। So nucleoplasm mostly composed of water, तो ये जनरली वाटर से बना है और इसी में dissolved salt, enzyme and organic molecules होते हैं, ठीक है। सो न्यूक्लियोप्लाज्म का कंपोजिशन क्या रहेगा? Salt, enzymes and organic molecule. Next point है the nucleolus and chromosome are surrounded by the nucleoplasm. मतलब न्यूक्लियोप्लाज्म में उसका जेनेटिक मटेरियल रहेगा और यहाँ पे कुछ ऐसे कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर दिखाई देगा जिसे कहा जाता है न्यूक्लियोलस। अब ये दोनों चीज़ें क्या है ये हम आगे देखेंगे। देखो क्रोमोसोम के बारे में पहले समझ लेते हैं। So the nucleus is a house of chromosome containing DNA. मतलब आपको पता होगा जब डीएनए ये कॉम्पैक्ट फॉर्म में आएगा तब इसी से ही क्रोमोसोम बनता है, कुछ ऐसे स्ट्रक्चर दिखाई देगा। तो डीएनए मतलब ही क्या है? क्रोमोसोम, बट क्रोमोसोम ये डीएनए का कॉम्पैक्ट फॉर्म है। अब जब सेल डिवीजन होती है तो मेटाफेज जो होती है, तो मेटाफेज के टाइम पे क्रोमोसोम जो है वो विजिबल होता है। मतलब जब सेल होती है, हम जब सेल डिवीजन नहीं होता है सेल में तब कैसे डीएनए दिखेगा? तो मान लो ये एक nucleus है तो इसके अंदर ऐसे थ्रेड जैसा डीएनए पड़ा हुआ रहता है। बट जब सेल को डिवीजन करना होता है तब क्या करता है, during the time of metaphase ये जो डीएनए है ये कॉम्पैक्ट फॉर्म में चला जाएगा और कुछ पर्टिकुलर ऐसा स्ट्रक्चर बनाएगा जिसे हम कहते हैं क्रोमोसोम। तो ऐसा कुछ स्ट्रक्चर दिखाई देगा। सो डीएनए का क्या काम है? DNA holds hereditary information and instruction for the cell growth and reproduction. मतलब डीएनए ये जेनेटिक इंफॉर्मेशन कैरी करता है from one generation to another generation और ये रिप्रोडक्शन में भी हेल्प करता है। When a cell is resting और नॉट डिवाइडिंग, मतलब सेल जब डिवाइड नहीं होती है तब जो क्रोमोसोम है, मतलब जो डीएनए है, हमें वो नॉर्मल फॉर्म में दिखाई देगा, ऐसे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर के फॉर्म में दिखाई देगा जिसे हम कहते हैं क्रोमैटिन। याद रखना है, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। क्रोमैटिन मतलब क्रोमोसोम नहीं है बट ये डीएनए है, ऐसे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो है उसे हम कह सकते हैं क्रोमैटिन। इस डायग्राम में देखिए और समझ में आएगा अच्छे से। तो ये मान लो एक डीएनए है, जब डीएनए कॉम्पैक्ट हो जाएगा मेटाफेज में तब क्रोमोसोम दिखाई देता है, ठीक है। तो जो डीएनए है वो डीएनए के पास क्या होता है, हिस्टोन प्रोटीन भी होता है। हमने क्रोमोसोम जब किया था वीडियो उसके ऊपर हमने डिस्कस किया था। तो जो मान लो ये एक हिस्टोन प्रोटीन है और हिस्टोन प्रोटीन के ऊपर से क्या जाएगा, डीएनए जब राउंडेड फॉर्म में ऐसे इसके ऊपर से जाएगा तब इस पूरे स्ट्रक्चर को हम न्यूक्लियोसोम कहेंगे। सो क्रोमोसोम वीडियो की मैंने लिंक यहाँ पे ऊपर प्रोवाइड की है, अगर आपको ये वीडियो देखना है तो उसको क्लिक कर, कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये हुआ क्रोमोसोम।
नेक्स्ट जो है वो है न्यूक्लियोलस। अब न्यूक्लियोलस मतलब क्या है? An area inside the nucleus of the cell that is made up of RNA and protein and is where ribosomes are made. मतलब न्यूक्लियोलस ये दो चीज़ों से बना है, एक तो है आरएनए और प्रोटीन। तो आरएनए और प्रोटीन से न्यूक्लियोलस बना है। न्यूक्लियोलस मतलब मान लो ये nucleus है, इसके अंदर ऐसे कुछ स्ट्रक्चर दिखाई देगा, उसे हम कहते हैं न्यूक्लियोलस, जो कि आरएनए और प्रोटीन से बना है। और ये जो है न्यूक्लियोलस, ये है राइबोसोम सिंथेसिस के साइट, मतलब न्यूक्लियोलस से ही क्या बनता है, राइबोसोम बनेगा। मतलब न्यूक्लियोलस यहाँ पे राइबोसोम बनेगा, so it is a site for ribosome synthesis. तो ये इंपॉर्टेंट है, क्या याद रखना है आपको, न्यूक्लियोलस आरएनए से बना है, प्रोटीन से बना है और it is a site for ribosome. ठीक है, देखो यहाँ पे ये nucleus है, मैंने क्या कहा था, nucleus के ऊपर ऐसे न्यूक्लियर पोर्स होते हैं, तो न्यूक्लियर पोर्स से बाहर क्या आएगा, जो कि nucleus के अंदर कोई भी अगर चीज़ बनती है, जैसे कि एमआरएनए, मैसेंजर आरएनए अगर बना है, देखो यहाँ पे, तो यहाँ इस nucleus के ऊपर जो पोर्स है वहाँ से वो बाहर आ गया है। इसके बाद मैंने अभी बताया है कि जो न्यूक्लियोलस है वो न्यूक्लियोलस क्या बनाता है, ये न्यूक्लियोलस बनाएगा राइबोसोम। ठीक है, तो ये राइबोसोम बने हैं, ये वाले जो है छोटे छोटे स्ट्रक्चर ये राइबोसोम है, और ये राइबोसोम भी इस न्यूक्लियर पोर से बाहर आ रहे हैं। ठीक है, तो इस डायग्राम से और क्लियरिटी आपको आ जाएगी। तो ये सेल है, ये nucleus है, nucleus के अंदर न्यूक्लियर पोर्स है, इसके अंदर न्यूक्लियोलस है, न्यूक्लियोलस ये राइबोसोम को बनाएगा और इसी न्यूक्लियर पोर से ये बाहर निकलेगा। और इसी nucleus के अंदर मतलब यहाँ पे न्यूक्लियोप्लाज्म में क्या बनेगा, एमआरएनए बनेगा, आरएनए बनेगा और ये न्यूक्लियर पोर से बाहर आएगा। ये डायग्राम अच्छे से देख लो और इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप। ठीक है, यहाँ पे मैंने nucleus का स्ट्रक्चर जो हमने डिस्कस किया था, ये सारे पॉइंट्स एक ही स्लाइड में ले लिए हैं, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा क्योंकि ये नोट्स बनाने के लिए आपको हेल्प कर सकते हैं ये सारे पॉइंट्स। तो ये है structure of nucleus. लास्टली मैंने यहाँ पे nucleus के फंक्शंस दिए हैं, जैसे कि आपको पता है कि nucleus के अंदर जेनेटिक मटेरियल है, डीएनए है, तो हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन कैरी करने के लिए हेल्प करेगा। ऑल्सो ये सेल ग्रोथ और रिप्रोडक्शन में भी हेल्प करेगा। ये सिर्फ डीएनए का स्टोरेज हाउस नहीं है, तो इसके अंदर जो न्यूक्लियोलस है वो राइबोसोम बनाता है, सो अदर सेल्यूलर प्रोसेसेस में भी nucleus हेल्प करेगा। उसके बाद ये डीएनए रेप्लिकेशन में भी हेल्प करता है, मतलब एक डीएनए से दो सेम डीएनए कॉपीज बनाने में हेल्प करेगा। उसके बाद सेल डिवीजन के टाइम पे भी ये हेल्प करता है। ऑल्सो ये ट्रांसक्रिप्शन और translation, that means protein synthesis के जो प्रोसेसेस है वहाँ पे भी डीएनए का बहुत बड़ा रोल होता है। तो सेंट्रल डोगमा जो है, मतलब प्रोटीन सिंथेसिस जो है, ये पॉइंट अगर आपको डिस्कस करना है मेरे साथ तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के भेज दीजिएगा, हम हमारे आने वाले वीडियोज़ में प्रोटीन सिंथेसिस का भी एक टॉपिक बना देंगे। ठीक है, तो ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन में भी nucleus ये हेल्पफुल होगा। तो ये सारे हुए nucleus के फंक्शन, इसका भी एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
तो आज का हमारा टॉपिक यही तक था। अगर ये टॉपिक आप लोगों को समझ में आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.